हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। इस जानकारी से आपका प्रॉब्लम भी कम हो जाएगा और पैसे का भी बहुत बचत होगा। उसके बाद आपका समय भी बचेगा, क्योंकि बहुत लोग परेशान हैं मशीन लेकर के। उनको परेशान होने का कारण भी वो खुद ही है, मशीन वाला नहीं है। उनको लिमिट नहीं पता होता है कि कैसे किस मशीन को हैंडल करना है और कैसे नहीं करना है। तो उस प्रॉब्लम से हम आपको सॉल्यूशन देंगे कि क्या आप उसको कैसे चला सकते हैं और कैसे वो आपको दिक्कत नहीं देगा। इसमें दिक्कत वाली ये बात है कि आजकल के लोगों का जो मेरे पास में कमेंट्स आ रहे हैं, व्हाट्सअप आ रहे हैं, उनका प्रॉब्लम ये है कि जो ब्लॉक बैरिंग होता है 208 नंबर जो क्रैंक में लगा होता है, उसका टूटना ज़्यादा हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा टूट रहा है लोगों को मशीन में। तो उस चीज़ से लोग परेशान हैं, उसको चेंज कर कर के लोग परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ब्लॉक बैरिंग जो क्रैंक वाला होता है वो चेंज करना आसान नहीं है, लेकिन उसमें हो जाता है, प्रॉब्लम होता है, खोल कस करने में समय लगता है। तो आज हम आप लोग को इसी के बारे में बताएंगे कि कैसे आपको मशीन को चलाना है जिससे कि आपका वो टूटना कम हो जाए। और दूसरी जानकारी वो देंगे कि यदि आप चलाते हैं और अगर कोई नया बंदा है और गलती से वो काम कर भी देता है तो उसको कैसे सुधारा जाए, हम वो भी बताएंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहें ताकि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए कि कैसे आपको इस काम को करना है, ताकि आपका बचत टाइम का भी हो, पैसे का भी हो और आपको नॉलेज भी हो जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप में ये मशीन देख पा रहे हैं, ये मशीन का ऊपर ब्लॉक बेयरिंग ये है, यही 208 नंबर बेयरिंग है और ये बहुत ज़्यादा लोगों का टूट रहा है बार बार। तो इससे कैसे समाधान करें और कैसे इसका प्रॉब्लम का सलूशन करें। तो ये टूटने का जो कारण होता है ये होता है कि यदि हम मशीन चलाते तो नए नए रहते हैं। देखिए ये डबल ब्लॉक बेयरिंग है, तो डबल ब्लॉक हो या सिंगल ब्लॉक हो, यदि हम काम करते हैं और जब हम नए रहते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि हमें प्रेशर कितना देना होता है डाई पे, क्योंकि डाई का काम होता है कटिंग करना। ये है जो प्रेशर, इससे हम प्रेशर अप डाउन करते हैं तो हमें पता नहीं होता है कि कितना हमें प्रेशर देना होता है। नए नए में क्या होता है कि मशीन का बेल्ट लूज हो या और भी कोई प्रॉब्लम हो, नहीं कटिंग होता, तो हम सिर्फ प्रेशर पे ही ध्यान देते हैं। तो जैसे ही प्रेशर बढ़ाते हैं तो वो सारा लोड जो मशीन का है वो ब्लॉक बैरिंग जो होता है हमारा उस पे जाता है और उसी की वजह से वो टूट जाता है।
तो जब भी हम प्रेशर बढ़ाएंगे तो लोड जो है बैरिंग पे ही जाएगा, बैरिंग का गोली झड़ जाएगा या ब्रैकेट टूट जाएगा। तो ये दोनों प्रॉब्लम जो होता है वो ख़ास करके नए बंदों के साथ ज़्यादा होता है, क्योंकि उनको लिमिट नहीं पता होता कि कितना उनको प्रेशर बढ़ाना है और कितना घटाना है। तो आज हम आप सबको बताएंगे कितना घटाना है, कितना बढ़ाना है, और यदि आप ज़्यादा भी बढ़ाते हैं तो उसका भी सॉल्यूशन है कि कितना भी आप बढ़ा दें वो नहीं टूटेगा। एक आप उसको उसमें एक सामान चेंज करना होगा, वो हम आपको दिखा देंगे, बता देंगे। आप वैसे करने के बाद आपका नहीं टूटेगा। तो चलिए पहले हम ये जानते हैं कि हमें कितना दाब रखना होगा। आप जब भी मशीन चलाते हैं तो उसको डाई लगाने के बाद आपको एक लिमिट देखना होगा कि मेरा दाब कितना कम है, कितना ज़्यादा है। यदि आप मशीन चालू करते हैं तो डाई अगर नहीं काटता है तो आपको प्रेशर डाउन करना है, तो ऊपर देखना है करेंक के पास कि मेरा करेंक नीचे आने के बाद डाई पे जब डाई बैठता है तो वहाँ पे करेंक दब के तो नहीं चल रहा है। यदि वहाँ पे दब के फिर वापस रिटर्न जा रहा है करेंक तो उसमें आपको बैरिंग पे लोड पड़ेगा। तो उस वक्त आपको बैरिंग को देखना है, दाब कम कर देना है, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं कि डाई में धार ख़त्म हो जाता है उसके बाद भी ज़बरदस्ती काटते रहते हैं प्रेशर बढ़ा बढ़ा के। तो जैसे ही प्रेशर बढ़ाएंगे तो वो सीधा बैरिंग पे ही असर जाता है। तो इसलिए उस चीज़ को ना करके और आप तो इसलिए उस तरह से ना करें, जितना लिमिट हो डाई का, जितना धार हो उतना ही चलाएं। ज़्यादा अगर आप प्रेशर देंगे तो जो बैरिंग है उसका गोली झड़ जाएगा, ब्रैकेट टूट जाएगा, फिर आपको उसको चेंज करने में समस्या होगा, प्रॉब्लम होगा। अब उससे बचना कैसे है कि यदि वो टूट जाता है तो उसको कैसे हमें ठीक करना है, या फिर क्या वो रास्ता है जिससे कि अगर हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो भी मेरा वो ब्रैकेट जो गोली है वो नहीं झड़ेगा और वो नहीं टूटेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम आपको देखिए ये दिखा रहे हैं एक इस टाइप का आपको वेल्डिंग वाले के पास जा कर के बना लेना है यू टाइप में, ठीक है। ये देखिए जैसा आप देख रहे हैं मशीन में लगा हुआ है मेरा। और ऐसे जब आप बना लेते हैं लोहे का, थोड़ा सा मोटा लोहा हम बनाना है क्योंकि मेरा जो आगे है देखिए ये टूटा हुआ है, यहाँ भी टूटा है और एक और जगह टूटा हुआ है, ये देखिए ऊपर दिख रहा है, ये देखिए यहाँ भी टूटा हुआ है। उसके बावजूद भी मेरा ये मशीन चल रहा है क्योंकि हम ये जो बनाए हैं तो इस साइड में मेरा पतला वाला है, उस साइड में मेरा मोटा लगा हुआ है। तो यदि आप वो चीज़ लगा लेते हैं तो वो लगाने के बाद आपका अगर कोई नया बंदा भी हो और उसको अगर दाब को प्रेशर को बढ़ाता है तो बैरिंग जो है, ब्रैकेट जो हुआ या गोली जो हुआ उस पर कम लोड पड़ेगा, क्योंकि नीचे एक मोटा सपोर्ट मिल गया। क्योंकि जब बैरिंग जो होता है तो वो लोहा का नहीं होता है, वो बूंदा का होता है, वो ढलैया किया हुआ रहता है, तो वो वाला थोड़ा सा हल्का क्रैक करने पे भी वो टूट जाएगा, ज़रा से उस पर लोड पड़ेगा तो टूट जाएगा। तो आपको इस टाइप का बनाने के बाद आपको प्रॉब्लम दूर हो जाएगा और आप उसको आराम से काम कर सकते हैं। तो ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और ये कितना सक्सेसफुल वीडियो है ये भी बताइएगा, क्योंकि ये इस तरह का जो प्रॉब्लम होता है, छोटे-छोटे प्रॉब्लम, ये हर कोई नहीं बताता है और इतना कोई ध्यान भी नहीं देता है। लेकिन हम ऐसा बंदा है कि बहुत ही बारीकियों को हम देखते हैं और उस तरह से हम लोगों को बताते हैं कि ताकि उनको काम करने में सहूलियत हो और आसानी हो, कम खर्चा में ज़्यादा काम हो, हम वो लोगों को बताते हैं। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।